बीच मैच साउथ अफ्रीकी गेंदबाज ने KL Rahul के साथ कर दी गंदी हरकत। अफ्रीकी गेंदबाज ने KL Rahul को दिखाई आंखें, फिर मिला करारा जवाब। KL Rahul के सामने गेंदबाजी करने से बौखलाया अफ्रीकी गेंदबाज, निकल गई हेकड़ी। भारतीय क्रिकेट टीम साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच की अच्छी शुरुआत नहीं कर सकी। साउथ अफ्रीकी गेंदबाजों ने भारतीय बल्लेबाजों को जमकर परेशान किया। KL Rahul ने हालांकि पारी को संभाला और भारत की लाश बचाई। पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने 8 विकेट खोकर 208 रन बनाए। राहुल 70 रनों पर नाबाद लौटे। राहुल के अलावा भारत के सारे दिग्गज बल्लेबाज पवेलियन लौट चुके हैं। राहुल ने साउथ अफ्रीकी गेंदबाजों की कहर बरपाती गेंदों का सामना तो किया ही, साथ ही उन्होंने स्लेजिंग को भी झेला और इसका जवाब भी दिया। Virat Kohli और Shreyas Iyer ने बड़ी पारी खेलने की कोशिश की, लेकिन ये दोनों अच्छी शुरुआत को बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर पाए। कोहली 38 रन बनाकर आउट हो गए और अय्यर 31 रन बनाकर पवेलियन लौट गए। लेकिन KL Rahul ने शानदार पारी खेली और टीम को जल्दी ढेर होने से बचा लिया। इस दौरान KL Rahul को साउथ अफ्रीकी गेंदबाजों की स्लेजिंग से भी निपटना पड़ा और इस बल्लेबाज ने बड़े आराम से इसका जवाब भी दिया। साउथ अफ्रीका के बाएं हाथ के तेज गेंदबाज मार्को यानसन काफी आक्रामक थे, उन्हें विकेट नहीं मिल रहे थे और जमकर रन पड़ रहे थे और ऐसे में वो फ्रस्ट्रेटेड थे। उन्होंने राहुल को परेशान करने की कोशिश की। टी ब्रेक से ठीक पहले यानसन ओवर फेंक रहे थे और इसी ओवर की एक गेंद पर राहुल ने बेहतरीन तरह से डिफेंड किया। इस पर यानसन तिलमिला उठे और उन्होंने आक्रामक तेवर दिखाते हुए राहुल को कुछ कहा। राहुल ने यानसन को देखा और मुस्कुरा दिए। राहुल ने वो पारी खेली जो Team India के लिए साख बचाने वाली साबित हुई। उन्होंने निचले क्रम में शार्दुल ठाकुर के साथ 43 रनों की साझेदारी की। ये साझेदारी Team India को जल्दी आउट होने से बचाने के लिए कामयाब रही। इससे राहुल ने अपनी लय हासिल की। खराब रोशनी के कारण हालांकि दिन का खेल जल्दी खत्म कर दिया गया। दूसरे दिन Team India को उम्मीद होगी कि राहुल अपना शतक पूरा करे और टीम को मजबूती दे। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच बॉक्सिंग डे टेस्ट का पहला दिन काफी रोमांचक रहा। पहले साउथ अफ्रीका ने Team India के बल्लेबाजी ऑर्डर को झकझोर दिया, तो बाद में KL Rahul की शानदार बल्लेबाजी से अफ्रीका के गेंदबाज बैकफुट पर आ गए और अंत में बारिश ने खेल बिगाड़ दिया और तय समय से काफी पहले ही मैच को रोकना पड़ा। पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारत का स्कोर 8 विकेट पर 208 रन था। Virat Kohli आउट हुए और Team India की आधी टीम पवेलियन लौट गई। इसके बाद KL Rahul ने मोर्चा संभाला, जो टेस्ट क्रिकेट में बतौर मिडिल ऑर्डर बल्लेबाजी वापसी कर रहे हैं। मुश्किल वक्त में राहुल ने निचले क्रम में बल्लेबाजों के साथ बल्लेबाजी की और दिन का खेल खत्म होने तक 70 के स्कोर पर नाबाद रहे। जिस तरह की पिच है उस हिसाब से KL Rahul की इस पारी ने Team India को काफी मदद पहुंचाई। KL Rahul की इस पारी के दम पर ही Team India पहले दिन 59 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 208 रन बना पाई और बारिश की वजह से काफी पहले ही दिन का खेल खत्म हुआ। तो आप भी इस खबर पर अपनी राय दीजिए, इस खबर को शेयर कीजिए और जुड़े रहिए Headlines Sports के साथ।